हेलो माई डियर स्टूडेंट्स कैसे हैं आप लोग आई होप सभी अच्छी होंगे और मज़े में पढ़ाई कर रहे होंगे ठीक है बच्चो तो आज के इस वीडियो में बच्चों हम लोग डिसकस करने जा रहे हैं 20 Most Important Questions from Animal Kingdom ये बच्चों हमारा Super 20 सिरीज का नेक्स वीडियो है इससे पहले मैंने बहुत सारे चप्टर के 20 Most Important Questions को डिसकस कर लिया है तो जिन्होंने नहीं देखा है और जिनको जरूरत है ये 20 Most Important के वो जाके उनको देखिए पहले उनको ठीक है बच्चों इस वीडियो में particularly मैं डिसकस करने जा रहा हूँ Animal Kingdoms के बारे में ठीक है बच्चों तो चलो हम लोग वीडियो के स्टाट करते हैं मैं हूँ आपका दोस्त और बायमेंटर अब्दिलमनान और आप लोग देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल अब्दिल बायोजी क्लासिस जो भी बच्चों आप मेरे चैनल पर नए हो तो जरूर प्लीज सब्सक्राइब करिएगा जरूर मेरे चैनल को और जो लोग पुराने हैं वो मेरे वीडियो को लाइक और सेयर करिएगा ठीक है बच्चों वीडियो कैसा लग रहा है कॉमेंट करके जरूर बताईएगा मुझे तो चलो लोग स्टाट करते हैं 20 most important questions from the animal kingdom से चलो बचलो लोग स्टार्ट करते हैं हमारा तो बच्चों एंसरी के पहले या दूसरे पेज में आपका लेवल ऑफ और नेजिशन डिसक्स किया गया है आपके डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप्स के जो लेवल से उनको इबारे में आप डिसक्स किया गया तुमारा ठीक है तो इसमें जैसे सबसे पहले होता है करता है अब यही सेल्स मिल के अगर टिशू म skeptर टिशू बना लेता है तो टशू लेबल ऑब औरनेजिशन थस्ति कौन से तो बच्चो इसमें ये भी ध्यान एकना कि सिर्फ और सिर्फ क्या है बच्छो स्पॉंज ठीग है स्पॉंज और आपका टीशू लेबल पर आते हैं इसमें दो ग्रूप है बच्चो एक तो सिलेंट रेटा है ठीक है सिलेंट रेटा और एक टीनो फोरा और और अर्गन लेबल में जाएंगे बच्चो एक ही बस इसमें है आपका लेडी हल्मिंद और अगर बाकी जितने पच्चिए वह सब की सब आप इसके अगरेट्स है अब इसके में यहां पे इग्जांपल सामय मैं चकरना आए ठीक है तो पॉंजी लाई यह बच्चो और सपॉंज अभी बोला कि इसमें वाजाएंगा तमारा से रूले लेबल और फॉर इसमें आइगा तमारा साथ में यह नहीं आपका color change कर जाता हूं है थोड़ा सा दिखेंग अब इसे ठीक है तो तो दीका जो टू है बच्चो यह हम पर है यहां पर है था तो यह तो सवाय खेल तुमने हो जाएका बच्चो एंसर हो जाएगा आपका यहां धू width को तो यह वा जागा एका four वो जाएका four अगें टो मेंट यहां बिल्कुल सही हमारा answer को जाएगा थे थेंड कोर्ड जाएगा ठीक है next questions में आ जाते हैं लो questions यहां फीर एक है रफब का second question second questions में दिया हुआ है बच्छो यहां पे थोड़ा सा सब्सक्राइबडुअ दाइजिस्टी सिस्टम इस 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 मतलब होता है पर एंडस यह यह और होचिक परट यह यह कंप्लीट ऑद ब्लान को चुका है यह है इस दूतर जार्ण ट्यार लाँस वालाताटी घर्न करोल का टो अब इसमें रीजन हमें बताना है बच्चो कि क्या रीजन है ठीक है तो देखते हैं कि अप्शिंस लेकिन इसके बज़े से कोई बहुत सोट रीजन तो नहीं है इसके पास कि अपनी है जो की माउथ और नस के तरह काम करता है जैसे मैंने बोला की ब्लाइंश के किसे नहीं यहां पर एंसर हो जाएगा बच्चो आपका थर्ड एंसर हो जाएगा ठीक है बच्चो आपका इसरहल है और स्पोण्ज जहां जो हता है बच्चो आपका होता है स्पॉंच, वह गता है इसे कuzzमेत सब्सक्राइब करते हैं तो सिलेंट डेटा टेनोफोरा और सीधा एक्जामपल्स में दिया बच्छो तो यहां पर यादत में है ठीक है एनीवे देखो अगर मालों यहां पर ऑप्षिंस में होता है बोथ वन एंड टू तो मैं बोथ वारें टू तो सब्सक्राइब नहीं करत कोई option नहीं है that's why I am going for the for the options के तौर पती हाँ पर एंसर हो जाएगा बच्छो यहां पर एंसर हो जाएगा ठीक है थोड़ा सोच समझ के हमें एंसर भी चूज करना है next questions में आ जाते हैं बच्छो next questions में बोला है scaris scaris larva is called तो यहां पर सीधा हमको याद रखना बच्छो जो scaris का larva होता है ठीक है उसको हम क्या भोलते हैं तो scaris मतलब हो गया बच्छो राउंड वार्म scaris लुपरी कौइंट से हो जाएगा पूरा नाम राउंड वांप्स तो राउंड वांप्स में यहां बच्छो बहुत सारे अलग अलग आपके लार्वल स्टेज है यहां पर अलग अलग लार्वल स्टेज है तुमारा ठीक है बट इसमें एक पटिकुलर लार्वा जो होता हा फॉरस्ट पिए इसमें सलतः नाम नाम है और इस तरह से पर्स्ट पहीं स्टेज़ थी सटेज़ फूर्ठ स्टेच लार्वा होता है तो इसमें बटाइटको होता है ओ fall bao大家都 तो यह primary कह सकते हो, first stage कह सकते हो, फिर इसके बाद यह तो रहना second stage larva में convert हो जाता है, और second stage larva ही effective stage larva होता है, asqueries के cases में, बाकि sister circus, hexakend और onquest के larva, ठीक है बच्चो, यह सारे के लारवा है, मतलब यह आपका flatworms के larva है, बच्चो, यहां पर answer हो जाएगा, second answer हो जाएगा, ठीक है, next questions में आ जाते हैं, बच्चो, the next questions में, देखो questions के आप पर उतने हैं दुर्णा सा, which one is, थोड़ा color भी change कर लेते हैं, which one, one or not a homopodate, homopodate मतलब वहता बच्चो, bisexual, ठीक है, bi, sexual, ठीक है, bisexual, not a homopodate मतलब इसमें से पूछ रहा है कि इसमें से unisexuals कौन है, बच्चो, ठीक है, लीच, अर्थवर्म, यह सब bisexual है, बच्चो, अर्थवर्म हो गया, और यह लीच अर्थवर्म हो गया, बच्चो, आपका इसमें नेरिस, ठीक है न, एक example है, प्लेट वांस जो होता है, यह भी bisexual होता है, प्लेट वांस, क्योंकि इसकरी से एकमेंबर है, तो प्लेट वांस में बाइसक्षियल ही, maximum के सिसमें मिलता है, तुमारा एक exception है, बच्चो को लेके चलना नहीं है, तो option में भी जो गया एंसर हो जाएगा, पॉलेट इटी, यहाँ पर जो नेरिस होता है, बच्चो वो होता है, आपका, नेस्ट वोशन है, बच्चो, closed circulatory system occur in, close circulatory systems occur in, तो एक बाइस रकुलिटरी सिस्टेम के सिस्टेम के देखो बच्चो, close किसके में होता है, उसी में देखते हैं, तो सबसे पहले इसमें डेबलप हुआ था, aby ठीक है, ऑने लिड़ा, उसमें closed circulatory system, और पर पॉट्वटा में ही जके उसके बाद और मुलस्क में आ जाते हैं तो सिथे गसा हम आप से भी सुखेंगा आप आप कशने लगा चाहिए जाहें जंब विदे होता है इसमें चंफ होता है सिर्फ सिपलिक्स मोलाशoder से इसे आपका और अक्टॉपस हो गिया स्क्वेट्स विए उन्हें अलोह थुर्ल नहीं होगा स्कुर्ट से बच्चों यह एंसर हो सकता है वागी यह अर्थोपोड यह पॉड़ा यह इसमें ऑपन डैप सिब्ले सुस्टम होता है तो इसके वजा अलोग देवा नहीं इसमें एंसर हो जाएगा कटलफिश यह आपका एक सेफैलिक मुलस्क है बच्चों ठीक है ध्यान में रखना यहां पर एंसर हम लोग ने चूज क्या कर लिए है एंसर चूज कर लिए हम लोग ने थार्ड एंसर ठीक है था मैं नेक्स्では थे कशन्स बच्चों अपका है और उनीच करेड्ल ल कि आमको क्यी है तो इसमें से रेडियल सिमेट्री वाला कोई दीख रहा है क्या सब यहां पर बाइलेटरल सिमेट्री है ठीक है तो अमने यहां कुछ बचा नहीं है अब आजाते हैं डेटरोस्टोमिक होते हैं और इंटरोस्टोमिक होते हैं इसमें एक और चीज़ देखने को मिलता है बच्चो एक होता है प्रोटो स्टोम और एक यहां सामने आपके लिखाई है डेटरोस्टिमेट्स में बच्कों इसमें माउत पहले टफेलब होतommenं में माउत य्वलब होते हैं तो इसमें डेटरोस्ट्रमेट्स पूछ रहा है तो ने सा應該 लिखात इंटरोस्टोमिक होता है और ये थोड़ा advance है इसमें example से बच्चो आपका Echinodermata, Hemicorodata, and Corridate तीनी ग्रूप है Echinodermata, Hemicorodata, and Corridate तो यह तीन लोग क्या हो जाते हैं बच्चो आपका Deteros Scrimmage हो जाते हैं फिर्टेन होते हैं ठिक है तो लोग इसमें से चूज करना है आँ कायनोडरमाटा या तो कॉर्टेट या तो हैJa two है फार हमिकॉर्टिट तरफ न है यहां बोला है गया बाइडि इसमेट्री आई तर पेलाम से पीराधा जांट लोंग ट्वें फिर्टक न हीश्टार्इड में तो चुन्-рос में कि यहां पे चूस करेंगे ऐंसर अगर हमें चूस करना है तो जो मूर एप्रोप्रियेट है वो हो जाए अगा थार्ड वह जाए अगे अगर जो जाए रहें था सब्सक्राइब आपका correlate तो 100% बच्छो डेटर रस्टरमेट सी होता है बट इकानो डर्माटा है तो questions बहुत अच्छा नहीं है अगर इस तरह को इस तरह के questions को भी फेस करना सीखिए आप लोग नेक्स्ट आजाते हैं लोग आटवा नंबर questions है बच्छो इसमें बोलना है आपका की प्रॉबसिस ग्लेंट्स और और एक्स्दे और अच्डेटरी ओर अर्गैन किस में हैं तुम्हार इस में ठीक है बाढ़ हूंं में प्रॉबसिस गलेंट्स को यह मिलता आपको है मिलता है ह 보ह आ यह सीदे इसदे बाक़ी ईयूरो यूरल Leida सोता है सिफ्षियल लो कोडेटर अ concernниц technique होता guarantees अर्गन्स बाखी आए निगरगे लेंग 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 रोता है यहाप एंसर हो जाएगा बत्चो प्रावसे सिदा याद अखना प्रॉब्सिस जो हता है आपका मिलता है यह में हैं में मिलता है प्रावसेंट करेंगे ऑन्रक्षा विज़िट अचेंव लागे वाध arises from the mesoderms, mesoderms से कौन से बना हुआ है, तो mesodermal origin जो बच्चो होता है, वो notocode होता है, साफ-साफ epidermis होता है, ectodermal spinal cord होता है, ectodermal lever जो होता है, बच्चो ये endodermal है, ये endodermal है, ये ectodermal है, ये भी ectodermal होता है, और यह मेजोडर्मल होता है तो इसको याद अखना पड़ेगा बच्छों हम लोगों तो यहाँ एंसर हो जाएगा हम लोगों के लिए बच्छों आपका सेकेंट्स यह दो जगा पर है एक तो नोटो कोट का तो सीधे सीधे एंसर टी में इसी एनिमल किंग्नम में ही लिखा बाकी जब 12 में इमिरोलोजी पढ़ोगे बच्छों मतर थोड़ा साथ में दिया भी है कि कौन सा जम लेया से कौन सा बॉड़ी पाट बनता है तो वहां से भी आपको याद हो जाएगा ठीक है कोई नहीं तो दो जगा है जहां से आपको यह चीजे याद हो जाएगा ठीक है नेक्सकी किछिन ऊब्टते हैं लोग नेक्सक्स्ट कोश्ण है बच्छो यह मैच कॉलम मैच करना है यह कॉशिण में में ओकी फिस एंड कॉमने इम्स को इसमें मैच कर लेना है बच्छो ठीक है बहुत सिंपल सा कोशिंस है इसमें देख लेते हैं क्या हो जाए गाए इस तो टायरोगों जो इसको में बोलते हैं स्टिंग फिश बोलते हैं सीधा-सीधा याद अखने वाला चीज है प्रेस्टीज जो इसको शॉफिश कहते हैं ठीक है कार्चेरोडों स्टो बच्छो इसको ग्रेट वाइट शॉर कहते हैं सब दिया हुआ और स्कॉलरडों को डॉक्फिस कहते हैं सीधा-सीधा दिया हुआ है इसमें से एंसर मैच कर लेना अभी तो साइधर यहां पर कुछ ठी यह फोर्थ एंसर दिख रहा है चेक कर लेना बच्छो अगर गला तो कमेंट कर देना ताकि बाकी ओडियंस को भी यह पता चल जाए कि एंसर इसमें एंसर हो जाएगा बसी यह मेमरी देस्ट बच्छो मैच करना हम लोगों को इसमें याद रखना है ठीक है नेक्सक्क्षिन रप्टाइल और बर्ड्स इन सम में बच्छो एक्स्टर्नल एयर जो है यह होता है अपसेंट ठीक है सिदे मिडिल एयर से एयर स्टार्ट होता है और जो मैमल से बच्छो इसमें प्रेजेंट होता है तो इन में फिस में फिस का तो चलो बात ही छोड़ देते हैं एक्स्टर्नल एयर जो होता है बच्छो वह टिंपेनम से रिप्रेजेंट किया जाता है एयर पीना तो होता ही नहीं है कोकेलिया इंटर्णली सम्में होता है ट्रीम इंट्रीम का जाता है जो एक छोटा सा अगर फरोग का देखो गया से उसमें बाहर इस तरह से निकला वा रहता है प्लेट सब्च्छा बैंन कहते हैं बच्छो इसमें इसमें यह गारा नमर का होजाएगा बच्छो चार एंसर हो जाएगा तो यह भीटeur बच्छो फोर्टेनार वट्चो और गोठी निलेक्स आ जाते हैं बहुत सारे मैम्स हैं। बत्चो मैं मैं मिन भैक्त में जैसे होता है। अबढ़ है। उसके बाद य होता है ये ह्याउच पारिव स men में convert हो जाता है, phasors में convert हो जाता है, बहुत अच्छा question है, question हो जाएगा, आपका 12 का one answer हो जाएगा इसमें, ठीक है, next आजाओ बच्छो, आपका question number 13 है, segmentations of body is first observed in segmentations, segmentations का तीनी examples है बच्छो, ठीक है, analyder है, orthopoda है, और एक है coordinate, ठीक है, अब इन तीनों में पहली बार किसमें, ये segmentations observe किया गया था, तो obviously analyder सबसे पहले आया था, तो analyder में ही देखा जाएगा, बच्छो इसमें, ठीक है, analyder में, तो यहाँ पर answer हो जाएगा, आपका 3 हो जाएगा, बाकि एसके element में segmentation होता नहीं है, प्लेडियर में segmentation होता नहीं, लेकिन इसमें एक member है, आपका टीनिया, सिस्टोडा, क्लास सिस्टोडा, टीनिया, सोलियम, जिसको हम लोग बोलते है, tap worms, उन में segmentation होता है, but that segmentation is known as the pseudo segmentation, क्या बोलते हैं, इस case में गया बोलते हैं बच्चो, इस case में बोला जाता है, pseudo segmentations, ठीक है ना, मतलब यह metameric segmentations नहीं होता, pseudo segmentations होता है, ठीक है, तो answer हमाला यह हो जाएगा, third हो जाएगा, next questions के तरफ move करते हैं बच्चो, यह भी एक match the column है, match the column में देख रहा है, मैंजे सिधा सिधा, ठीक है, तो इसको हम लोगों match कराना है, तो cyclostremeta, ठीक है, यह एगनाथा से, class एगनाथा से बिलोंग करता है, Aves जो है बच्चो, यह tetrapoda से बिलोंग करता है, tunicates, tunicates जो होता है बच्चो, यह हो जाता है, euro corredate और cephalo, यह हो जाएगा बच्चो, euro corredate, blenoglossus जो होता है बच्चो, यह होता है, आपका, hemi corredate और osteoctis, मतलब यह bonifish, मतलब यह Pisces जे बिलोंग करता है, ठीक है बच्चो, तो यहाँ पे सीधा सीधा मिला लेना है, तो मिल रहा है, इसी चौथे में साहँ दिखो, यह का, R, B का, P, ठीक ही दिख रहा है, C का, Q ठीक दिख रहा है, और T का, P, ठीक है, यह answer रहागा बच्चो, यहाँ पे थोड़ा चेक कर लेना, आपका जल्दी बाजी में बढ़र हो गया हो, तो आप मझे comment करके जुरू बत जाएगा, नेक्स आ जाते हैं बच्चो, यहाँ पे, ओभी में मेरे बेस्ट ही कोशन था, कोशन है, विच और तो पूर्ट्स इस यूस्ट इन सेरी कल्चर, सेरी कल्चर का मतलब होता है, बच्चो, सिल्क वाम्स, ठीक है, ना, सिल्क के प्रोडक्शन स्कों मोलते सेरी हाँ, यूस्या जाता है, और और शिल्क वाम्स का जासा, बच्चो, बच्चो黃, यह तो तुमहरा गिरीö स्ट होता है, अले पे डार टैरंस, यह तो एक इन्सेक्ट का कोई ग्रूप है, ठीक है? बच्चो बच्चो इंसी समलोँ एलक्स के योता है, इससे 서ी को क्यों सिल्क क थोड़ा छोटा करना पड़ेगा दिखाने के लिए कुशिंस कहीं डबना रहा हूं रहा हूं दब रहा है और गी नीचे हाँ नहीं हो गया हो गया है टो फिके छोलो नेक्स वक्षिन इसमें है थे फिद रहा है इसमें दिख रहा है बच्छों मलगा विच अप द फॉल इंग बच्छों समझना पड़ेगा क्या दे रखा तो हुचीज करेक्टिली डिस्क्राइब दर नंबर वेरे डिस्काइब दर नो सिंगल एक्सेप्शिंस ओके और इसका कोई एक्सेप्शन नहीं होना चाहिए यहां पर जो भी जिसके बारे में लो डिसकस कर रहें बात कर रहें और अब आंस में सब्सक्राइब है तो उसकेस ठाइब गारे मत्यों सो उसका स MOR जि tallman लेए ऐए कि आफि сердाश्री करों कि बच्छों ब्रट्स के ओपर भी होता है रसमें तो चो डोلाई है फोर पेर ऑफ गिल्स पिरिवल सही है and have one and operculum on each side तो बोनी फीसेस में बच्चो operculum होता है और cartilaginous species में operculum नहीं होता है वहाँ पर आपनिंग होता है इसमें कोई exception देख नहीं रहा तो answer यह हो सकता है बाकी हम लोग और चेक करते हैं all sponges are marine and have a colored cell, colored cell तो इसका character feature है लेकिन बच्चो कुछ fresh water sponges भी होता है जिसमें sponge ही लाइक आ जाता है ठीक है fresh naamी fresh water sponge तो यह भी गया काम से अब बच्चता है यह चाह होता all mammals are baby paris and possess diaphragm for the breathing देख बच्चो diaphragm का कोई exception है लेकिन baby paris का exception है क्योंकि इसमें कुछ इगले emails भी है तुमारे ठीक है तो यह भी गया आप answer यहाँ सीधा हो जाएगा बच्चो बढ़ियासा questions है लबा है लेकिन ठीक है पटने का time लगेगा लेकिन यह questions बढ़ जाएगा बच्चो ठीक है answer हो जाएगा इसमें second answer हो जाएगा इसमें इसमें दो फॉम होता है इसमें इसमें दो फॉम होता है होता है आपका polyf और médusa Vidura फॉम होता है दो फॉम में एक Madusa और एक होता पॉलिव और उसमें से बच्चो जो पॉलिफ होता है ठीक है पॉलिफ जो होता है यह इस तरह से some radical shape होता है और यह बच्चो ध्यान रहत यह यह इस तरह से अमरेला शेप होता है और इन में दोनों क्या हुआता है इसी प्रोसेस को बोलते है अल्टनेशन अब जनेशन बिटून असेक्शन फेज़ेशन बिल्कुल सही है बाकी और गी देख लिए थे अकर अकर अप्ड़ डिरास्टिक चेंग फ्रॉम दे चेंग इन फॉर्म्स दूरिंग पोस्ट इंपरोनी डेवलेप्मेंट पोस्ट में इसमें मेटामोर्फोसी बोलता मैं धनली सीतल संव संभी आपलिंटी की लिए मोश्ट में में हम लोगों उसमें टर्म सी उस करते हैं जिसको बोलते हैं कि segmentation के लिए meta merism यूज किया जाता है that's not a meta genesis ठीक है काभी confusing है पास-पास में तो इसलिए words इन दोनों में दे रखा presence of different type of morphic forms the polymorphic बोला जाता है उसको meta genesis नहीं बोलते है में meta genesis में बच्चों देखो यहां पर जैसे polypore medusa यह बिल्कुल हो सकता था कि दो फॉर्म है बड़ यहां पर दोनों फॉर्म alternative असेक्शन और सेक्शन तो यह बैटर option सबसे बैटर दे रखा है कि फॉर्म को भी discuss नहीं करके यहां पर sexual form टीज को दे रखा है और इस नौट प्रेजेंट इन पेरीपलिंटाणा अमेरिकाना अमेरिकाना मतलब यह कोक्रोच के बारे में बोल दो कि नहीं है इसमें टीक है बच्चों इसके बारे में बोल रहा है तुम्हारा हम लोगो देखना पड़ेगा कि किसके बारे में डिसकस कर रहे हैं ठीक है तो चलो एक एक option पढ़ते जाते हैं हम लोग अपने आप समझ में आ जाए कि क्या कहना चाहरे हैं एक जिलोग एज बॉड्डी टाहरे में होता हैं ठीक है रिषिकैने ड्यचे अर्फोड़ के केसे में इंटरी इंटरれं गवे is during the embryonic developments, ठीक है न रडियर डेवलोमेंट्स ठीक है, in determinants, बच्चो देखो और तरो पोड़ा मतलब जो लूवर अनिमल्स उनमें in determinants होता है, बाकि जैसे थोड़ा सा higher orthopoda होग़ा में आएंगे, इसमें determinants types का, और यहां पर radial क्लिवेज नहीं प्रेजेंट होता है तो यह ऑप्षिन और तो पोड़े में नहीं हो सकता है बागी ऑप्षिन और अदर देखते हैं एक्जोस्केलेटें कंपोज्ट ओफ के बारे it's okay अचंब सही है और मेरिकली सेगमेंटेशन भी होता है ये और बच्छों धिस आई आउट फूकोशिंट रह गिए तो मतला इस अठाल नुम्हों कर देते हैं जो की अठीपोड में नहीं होता है है सब्सक्राइब कोक्रोच में प्रिजेंट नहीं होता है एक साथ है 19 नमर कॉर्शन बच्चो तो मैमल्स गिव राइस टू दे इमेचूर यंग वन अंडर नर्सिंग स्थेंग इंटो दवाउच आर जाता है और यह उसके मूव करके पाउच में चला जाता और वही से मिल और यह जट करता है लोग मार्शुप्यंट कोई दूसरा याद करना ही नहीं मार्शुप्यंट कहा जाता है सीधा से इसलों जाएगा एंसर टू मोनोट्रीम बच्चो ये एक लेंग में मन्स वाला होता है और प्राइमीट जानते ही इंप्स होगर आजाएगा कानुवरा टाइगर लायन्स इसमें बेस्ट एंसर हो जाएगा तुमारा थेके नेक्स आजाते हैं क्वेश्टेंस है बच्चो 20 नमर और इस सीजन इ लास्ट दम पहुंच गया है लास्ट कुछिन है विचीज स्मालेस्ट एक्षोनिक टेक्सोनोमिक ग्रूप है विंदा क्रैनियूम ध्यागंद रखना वर्टिबरल कॉलम ठीक है वेंटरल हार्ट फल्मोनेरे रेस्पारेशिंस एंटू पेर अफ लेक्स मतला भी टेट्रापो कर दो ठीक हैं तो स्माललेस्ट में देखो ये टेट्रापो डाफाट पाईसेश सबसे बहुत जाद और ये तो टेट्राम को अरेंज करेंगों तो सबसे पहले आया तुमारा उदयटे ट्रच मुट कोड्रेंट या इसके बाता आंजowsक पॉस्थ अपर अशक्क में करेंटपर अजया इन में सते तो आप मासं में के आख द हम लोГ के टी बाता हूं एंसर वाजाएगा हमारा फोर्थ बच्चो ठीक है तो यह तो रहा है बच्चो हम लोग का 20 most important questions from the chapter animal kingdom जो कि हम लोग बढ़ा है था बच्चो सुपर 2020 सेरीज इस सेरीज में अभी तक हम लोग ने बच्चो कम से कम पांच छे चप्टर तो कवर करी लिया है जिसमें मुझे अभी तक जो यादरा में बहुत दे रहा हूं reproduction in organism, reproduction in plant हो गया है 12th का 11th में बच्चो देखो living word biological classification plant kingdom और यह हो गया आगे आने वाले समय में बच्चो में बागी के सारी chapter possibly cover करूँगा बनाता रहूँगा इसमें ठीक है तो आप इसको देखते रही है यह हमारा लिये क्या है परियास है कि में भी अगर इसमें से एक दो कोशन भी फस गया तो we are very lucky कि हम लोगे ने कुछ अच्छा एक positive काम किया बच्चो इसमें ठीक है तो आपको यह वीडियो मे अब लेना स्टार्ट करा हूँ तो live मेरे साथ जुड़ना है तो आप notifications को थोड़ा सा देखते रहेगा बच्चो ठीक है ना community tabs में भी मैं लिख दिया करूँगा देखते रहेए मैं और पुराने जो भी मेरे student है मेरे जो भी subscriber है उनकसे तो like, share और comment बनता ही बच्चो ठीक है झाल